हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चली है जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। जिन्हें अगर कुछ नहीं भी आता होगा, वो नए होंगे तो वो भी vocab बड़ी आसानी से सीख सकते हैं हमारे क्लास के माध्यम से, ठीक है। तो आपको जैसा पता होगा Mnemonics टेक्निक्स, अगर नहीं पता हो तो मैं बता दूं कि हम अपनी क्लास में Mnemonics टेक्निक का यूज करते हैं और उसके साथ नया क्या यूज करते हैं तो पिक्चर टेक्निक। और बहुत सारे वर्ड्स होते हैं उसको मैं इंसिडेंट या फिर ईडियम है उसको इंसिडेंट के रूप में आपको समझाता हूँ, किसी भी इंसिडेंट से रिलेट करके, ठीक है, या किसी स्टोरी से रिलेट करके आपको चीज़ें समझाता हूँ। और कैसे कैसे वर्ड इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं मैं ये भी आपको बताता हूँ, ताकि आप जब exam में जाओ आपको क्वेश्चन दिखे तो अचानक से स्ट्राइक कर जाएगा कि सर ने इस पिक्चर से या इस नेमोनिक से इस वर्ड का मतलब समझाया था और हमें बताया था कि कैसे इसके सिनोनिम्स आप रिलेट कर सकते हो। तो अगर आपको वो वर्ड नहीं भी मिले फिर भी आप एलिमिनेट करके उस वर्ड का मतलब आसानी से फाइंड कर लोगे और अपने नंबर सिक्योर कर लोगे, ठीक है। तो सिर्फ हम vocab डिस्कस ही नहीं करते हैं, इसका प्रैक्टिस भी करते हो। तो बेस्ट तरीका प्रैक्टिस करने का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है। तो हम previous year, recent previous year question के साथ इसको प्रैक्टिस कर लेते हैं, ठीक है। और किसी भी exam के लिए vocab के साथ साथ english grammar भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो english grammar के इंपॉर्टेंट रूल्स भी मैं डिस्कस करता हूँ, ठीक है। अगर आप शुरू से लास्ट तक वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इसके लिए एक स्पेशल सेशन है, ठीक है। इसमें मैंने इंक्लूड किया जहाँ पे मैं english के इंपॉर्टेंट ग्रामर रूल डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है। तो चलिए बने रहिए हमारे क्लास के साथ और बिना देरी के शुरू करते हैं अपना क्लास और जानते हैं आज का पहला वर्ड। तो आज का जो फर्स्ट वर्ड है वो है क्लिंच्ड। क्लिंच्ड मतलब होता है पक्का करना, ठीक है। फाइनलाइज, सिक्योर, कंफर्म, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। आप इसको याद कैसे करना, ठीक है। आप किसी भी चीज का इंच बाय इंच क्या करते हो, एक्वायर करते हो, मतलब क्या कर लेते हो, पक्का कर लेते हो। आपको बड़ी जीत हासिल करनी है तो क्या करते हो, छोटी छोटी जीत को हासिल करते हुए बड़ी जीत के पास जाते हो, ठीक है। तो क्लिंच्ड ऐसे याद रखना, इंच बाय इंच मैंने इस चीज को क्या कर लिया, पक्का कर लिया, तो क्लिंच्ड कर लिया, ठीक है। इंच बाय इंच क्या कर लिया, क्लिंच कर लिया, पक्का कर लिया, तो आपको चीजें याद रहेंगी, ठीक है। देख पा रहे होंगे इसको कि कैसे इसने मेडल हासिल कर लिया, ठीक है, क्लिंच कर लिया, पक्का कर लिया, सिक्योर, कंफर्म, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा डिले, देरी, आपको पता है रिलीज मतलब छोड़ना, ठीक है। आप पक्का नहीं कर रहे हो, उसे जाने दे रहे हो ऐसे ही, ठीक है। तो ये इसके Antonyms हो जाएंगे। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है क्लाइस्टर्ड। क्लाइस्टर्ड मतलब क्या होता है, तना। आप इसको बोल सकते हो आइसोलेटेड, ठीक है। आपने आइसोलेटेड पढ़ा होगा, आपने कोविड समय में देखा होगा, आइसोलेशन में रख देते हैं, मतलब उसको सारी चीजों से अलग कर देते हैं, ठीक है। तो आप इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं सेक्लूडेड, सॉलिटरी, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। तो Antonyms देख लें, Antonyms क्या होगा, तो Antonyms होगा ग्रेगेरियस, सोशिएबल, ठीक है, जो कि सामाजिक रूप से रहना चाहे, ठीक है, जो झुंड में रहना चाहे, ठीक है, यही हो जाएंगे इसके एंटोनिम, विलोम हो जाएंगे, ठीक है। अगर जैसे कि कोई तन्हा रह रहा है तो इसका अपोजिट क्या होगा, जो कि, अ, समाज में रह रहा है, ठीक है, एक झुंड में रह रहा है, लोगों के बीच रह रहा है, ठीक है।
आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। आइसोलेटेड आपने बहुत बार पढ़ा होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है क्लम्पसी। क्लम्पसी मतलब क्या होता है? अनारी, ठीक है। अनस्किलफुल, ऑकवर्ड, मैल एड्रॉइड, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। ये वर्ड मैंने आपको प्रीवियस क्लास में डिस्कस करा रखी है, ठीक है, और मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में भी इसको डिस्कस किया है, तो आई होप आपको चीजें याद होंगी, ठीक है। क्लमसी कौन है? अनारी बोलते हैं, जिसके अंदर कोई स्किल नहीं होगा, ठीक है, अनस्किलफुल, कोई स्किल ही नहीं है तो वो क्या होगा? अनारी होगा, ठीक है। नोवाइस बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। एंटोनिम्स हो जाएगा एड्रॉइड, ठीक है, डेक्स्ट्रस, जो कि निपुण हो, ठीक है। एड्रॉइड और डेक्स्ट्रस मतलब होता है निपुण, अपने स्किलफुल बोल सकते हो आप इसको, ठीक है, अपने काम में निपुण होता है, ठीक है, स्किलफुल होता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है क्लस्टर। क्लस्टर मतलब होता है समूह, असेंबलेज, फॉक, बंडल, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। क्लस्टर आपने पढ़ा होगा, समूह, क्लस्टर स्टार्स के भी होते हैं, या भी आप किसी भी चीज का क्लस्टर एक साथ रख दो, बंडल में बांध दो, तो क्या होता है? समूह ही होता है, ठीक है। अब बहुत सारी चीज को इकट्ठा करते हो तो उसको झुंड भी बोलते हैं, तो फॉक भी हो जाएगा इसके सिनोनिम्स, ठीक है। और आपके पास बहुत सारी लकड़ी हो, उसको एक साथ करते हो तो क्या करते हो? उसका बंडल बनाते हो, ठीक है, तो बंडल भी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। देख पा रहे हो आप चीज कैसे एक जगह पे रखी हुई है, तो ये क्या है? क्लस्टर में, एक समूह में है, ठीक है, ये भी एक समूह में, ठीक है। इसके एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? डिस्पर्स, स्कैटर, मतलब इतर भीतर, कभी यहाँ कभी वहां स्कैटर कर देते हो, मतलब फैला देते हो चीजों को, ठीक है, डिस्पर्स कर देते हो, तो ये इसके क्या हो जाएंगे? एंटोनिम्स हो जाएंगे। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कॉडल। कॉडल मतलब क्या होता है? लाड़ प्यार करना, ठीक है। सेटिस्फाई, पैम्पर, केयर क्या है? इसके सिनोनिम्स है। आप देख पा रहे होंगे कि ये अपनी बहन को कैसे लाड प्यार कर रहा है, रूठी हुई है तो ये कैसे लाड प्यार कर रहा है, ठीक है, ये इसकी बहन है, ठीक है, तो कॉडल कर रहा है। कॉडल मतलब होता है लाड प्यार, ठीक है। आप यहाँ से ऐसे ले लेना, एल ई से लेना, अली ले ले बोलते हैं ना, तो ऐसा वाला सेंस आ रहा है, तो क्या करते हैं? लाड करते हैं, प्यार करते हैं, ठीक है। तो एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? नेग्लेक्ट, इग्नोर, ठीक है, नजरअंदाज कर देना, ठीक है, आप नजरअंदाज कर दो या इग्नोर कर दो, तो ये सब क्या है? इसके एंटोनिम्स है कॉडल के, ठीक है। कॉडल मतलब क्या है? सेटिस्फाई, लाड प्यार करना, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट आपको पता है कि जैसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन होता है, ठीक है, तो आज का जो पहला ओ डब्ल्यू एस है वो है क्या? बोहेमियन। और यही मैंने आपको कल होमवर्क दिया था, आप सभी लोगों ने आंसर किया था, ठीक है। आज मैं इंक्लूड नहीं कर पाया आपके आंसर, तो इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, लेकिन आप सभी ने सही सही आंसर किया था। बोहेमियन मतलब क्या होता है? रूढ़ी नुक्त, ठीक है।
One who does not follow the usual rule of social life, ऐसा व्यक्ति की जो कि जो सोशल लाइफ के रूल है उसको फॉलो नहीं करता है, ठीक है, वो अपने मन से चलता है, अपने ढंग से करता है, ठीक है। आप इस व्यक्ति को देख पा रहे हो कि इसके ड्रेस को देख पा रहे हो, जो सोशल, सोशल लाइफ में जैसे रूल्स फॉलो होते हैं वैसे फॉलो नहीं कर रहा है, इसे जो मन कर रहा है वो पहन रहा है, जैसा मन हो रहा है वैसे अपनी जिंदगी जी रहा है, ठीक है। इसी को बोलते हैं बोहेमियन, ठीक है, one who does not follow the usual rule of social life. Okay, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। Next O W S bonus, ठीक है, बोनस किसको नहीं पसंद होता है, तो बोनस मतलब होता है अधिलाभ, ठीक है, जो एक्स्ट्रा आपको इनकम मिलता है, जो लाभ मिलता है, वही होता है बोनस। आई होप आप सभी को पता है बोनस क्या होता है, ठीक है। A sum of money added to person's wage, ठीक है, as a reward for good performance. अगर आपने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया, ठीक है, तो आपका जो वेज है, ठीक है, आपका जो वेतन है उसके साथ आपको एक्स्ट्रा मनी जो मिलता है वही होता है बोनस, क्योंकि आप आपने क्या किया, अच्छा परफॉर्मेंस दिया तो आपको इनाम के रूप में दिया जाता है, इसी को बोलते हैं बोनस, ठीक है। देख पा रहे होंगे कि कितना बंदा खुश है जब इसको बोनस मिला है तो बहुत ही ज्यादा हैप्पी हो चुका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बुक वॉर्म, मतलब क्या है, किताबी कीड़ा। देख पा रहे होंगे इस कीड़े को कि कैसे किताब को पढ़ रहा है, पूरी तरह चाट जाएगा, किताब का एक एक पन्ना पढ़ जाएगा, उसे एक एक चीजें रटी रटी हो जाएगी, रटी रटाई हो जाएगी, ठीक है, वो रट लेगा उसको, तो वही होता है book worm. And avid book reader, ठीक है, मतलब कि किताबी कीड़ा है, मतलब कि वो बुक को अच्छे से रीड करता है, ठीक है, हमेशा बैठा रहता है, किताब को पूरी तरह चाट जाता है। आपने सुना होगा किताबी कीड़ा, जो किताब को पूरी तरह चाट जाता है, ठीक है, पूरी एक एक वर्ड को वो अपने मेमोरी में रख लेता है, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं बुक वॉर्म। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बॉटनी। बॉटनी मतलब होता है वनस्पति विज्ञान। आपने बायो में पढ़ा होगा, क्योंकि अगर आप exam दे रहे हो तो साइंस भी बहुत मायने रखता है जीके जीए में, ठीक है। तो बॉटनी मतलब होता है वनस्पति विज्ञान, ठीक है, और जूलॉजी मतलब होता है जीव विज्ञान, ठीक है। The study of plant life is known as botany, ठीक है, आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे होगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बोतल नेक, मतलब क्या है, संकीर्ण भाग, ठीक है। अगर आपने बोतल देखा होगा तो उसके नेक को देखा होगा कि नेक बड़ा ही संकीर्ण होता है, मतलब क्या होता है, पतला होता है, उसका जो बॉडी होता है वो ऐसा फूला हुआ रहता है, ठीक है, ऐसा ही होता है ना बोतल, तो वही वो हो गया, ये जो नेक हो गया इसका, इसी को बोलते हैं बोतल नेक, ठीक है, इसी को बोलते हैं बोतल का नेक, ठीक है। ये क्या है, बोतल का नेक है, गर्दन है, ठीक है। A narrow और busy section of road where the traffic often gets slower and slow, ठीक है।
ऐसा संकीर्ण और बिजी रास्ता होता है किसी भी ट्रैफिक का, जहाँ पे जाते जाते ट्रैफिक क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है या स्टॉप हो जाती है। जैसा आप देख पा रहे हो यहाँ से तीन लेन था, ठीक है, एक दो तीन लेन थी और आगे जाके वो एक लेन में परिवर्तित हो रही है, तो क्या हो जाएगा, ये बिजी हो जाएगा। बिजी तो था ही, अब इसके साथ क्या हो जाएगा, ट्रैफिक लग जाएगा, तो गाड़ियां बहुत ही स्लो स्लो पास करेगी, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं बोतल नेक। आपने बोतल देखा होगा तो बोतल के नेक से आप पता कर पाओगे कि इसका मतलब क्या होता है, संकीर्ण। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि पता है आपको इडियम एंड फ्रेजेस के सेशन होते हैं, तो आज का जो पहला इडियम है वो है एट वंस विट्स एंड। विट्स मतलब क्या होता है, बुद्धि। यार आपकी बुद्धि बंद हो जाए, ठीक है, खत्म हो जाए, मतलब आप वहां पे सोचना बंद कर दो। कब कर दोगे? समस्याओं से इतना चिंतित होना कि पता नहीं कि आगे क्या करना। आपके पास इतनी समस्याएं आ जाएंगी कि आप उससे बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे, ठीक है, पजल्ड हो जाएंगे, ओवरवेल्म्ड हो जाएंगे, परप्लेक्स हो जाएंगे कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि आगे हमें करना क्या है, ठीक है। तो क्या होगा, to be puzzled, not knowing what to do, quite perplexed, be overwhelmed, ठीक है। आपका विट कब, बुद्धि कब काम करना बंद कर देगा, जब आप बहुत ही ज्यादा चिंतित होंगे, ठीक है, समस्याओं से जब घिरे होंगे तो आपका बुद्धि काम करना बंद कर देता है, आपको समझ नहीं आता कि आगे मुझे करना क्या है, ठीक है। जैसे इस बंदे को देख पा रहे होगे कि इसकी बुद्धि बंद पड़ गई है, तो ये समझ नहीं पा रहा है कि आगे मुझे करना क्या था, मैंने लैपटॉप ऑन कर लिया, इसमें मुझे करना क्या था, इसे यही समझ नहीं आ रहा, तो इसी पे ये चिंतित। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एट रैंडम, मतलब अनियमित तरीके से, ठीक है, रैंडमली मतलब जो नियमित तरीके से ना हो, ठीक है, तो इन ए रैंडम मैनर, ठीक है। अगर कोई चोर भागता है, ठीक है, तो वो निशाना सटीक नहीं लगाता है कहीं भी, वो क्या करता है, रैंडम मैनर में फायर कर देता है, किसी को भी लगता था भीड़ में, जरूरी नहीं है कि अब पुलिस वाले को ही लगे, ठीक है, यहाँ पे पुलिस वाला होगा तो वो रैंडम फायर करता है, ठीक है, तो इसी को बोलते हैं एट रैंडम, मतलब अनियमित तरीके से, ठीक है, in a random manner. Okay, I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एट सी, मतलब क्या है, परेशान। अगर आप समुद्र में चले जाओ, ठीक है, बीच समुद्र में चले जाओ, ठीक है, और आपको दूर दूर तक कहीं भी लैंड नहीं दिखेगा, जमीन नहीं दिखेगा, तो क्या हो जाओगे आप, परेशान हो जाओगे, अरे भाई लैंड कहाँ गया, लैंड कहाँ गया, कहीं मैं डूब तो ना जाऊँ, अगर मेरी शिप यहीं पे खराब हो गई तो मैं कैसे जा पाऊंगा, तब क्या हो जाता हो, परेशान हो जाते हो। तो इसी का मतलब है एट सी, ठीक है, at a loss, perplex, confuse, ठीक है, आप कंफ्यूज हो जाते हो, खो जाते हो, परप्लेक्स हो जाते हो, ठीक है। तो आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट। नेक्स्ट है एट शॉर्ट नोटिस, ठीक है, मतलब कम समय में, ठीक है, छोटी नोटिस दिया, तुरंत नोटिस दिया, आपको बोला कि आप जॉब से चले जाओ या फिर आप अपना होम शिफ्ट कर दो, मतलब क्या है कि आपको बहुत ही कम समय मिला है, विथ लिटिल वार्निंग और टाइम फॉर प्रिपरेशन, ठीक है, आपको बहुत ही कम वार्निंग दिया हो या टाइम दिया हो किसी भी चीज को प्रिपेयर करने के लिए, इसी को बोलते हैं एट शॉर्ट नोटिस, ठीक है।
आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो गई। जैसे कि इसे शॉर्ट नोटिस मिल गया घर खाली करने का, तो बंदा तेजी से अपना सामान पैक किया इन लोगों ने और बाहर निकल गया। आई होप आपको चीज़ें क्लियर रहेगी। आप इमेज देख के आप चीज़ों को ज़्यादा समय तक याद कर सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट है एट सिक्सेज एंड सेवन, मतलब क्या है, अव्यवस्था या भ्रम में, ठीक है, इन डिसऑर्डर और कंफ्यूजन, ठीक है, कभी सिक्स कभी सेवन, मतलब आप क्या है कि डिसऑर्डर में, ठीक है, आप भ्रम में आ गए कि सिक्स कहाँ होगा सेवन कहाँ होगा, आपको डिसऑर्डर में सारी चीजें कंफ्यूजन में आ गए, ठीक है। अगर आपके घर रॉबरी हो जाए तो क्या होता है, आपके सामान क्या हो जाते हैं एट सिक्स एंड सेवन, कोई यहाँ पर होगा कोई वहां पर होगा, मतलब क्या होता है सारी चीजें तितर बितर हो जाती है, अव्यवस्था में हो जाती है, ठीक है, भ्रम में हो जाती है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है हमारे क्लास के साथ बने होंगे तो एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसे हम की लेके जाते हैं फिर ओपन करते हैं, तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा कि क्या निकलता है, अगर आप न्यू है तो मैं बता दूं इसमें से निकलता है हंड्रेड गोल्डन रूल। किस चीज के रूल निकलते हैं, तो english grammar के। तो इसका हेल्प कहाँ आता है, तो इसका हेल्प हमें मिलता है एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सही करने में, ठीक है। तो जैसा मैंने आपको शुरू में बताया था कि हम english grammar के इंपॉर्टेंट रूल भी डिस्कस करते हैं, तो वो यही सेशन है, जब पेंडोरा बॉक्स ओपन करते हैं तो उसी में से रूल्स निकलता है, ठीक है। तो हम एक साथ सौ रूल डिस्कस नहीं कर सकते, बहुत लंबा पड़ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, डेली एक एक रूल अपने क्लास के साथ डिस्कस करते हैं, ताकि आप इसके क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाओ इस टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। तो आपको चीजें ज्यादा समय तक और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो आज का रूल क्या कर रहा है, आज का रूल कर रहा है the future indefinite tense is not use in clauses of time, place and condition, here the present indefinite tense is use, ठीक है। तो जहां पे भी क्लॉजेज ऑफ टाइम हो, टाइम का जिक्र हो, या क्लॉजेज ऑफ प्लेस का हो, या क्लॉजेज ऑफ कंडीशन हो, ठीक है, तो वहां पे हम फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का यूज नहीं करते। वहां पे हम कौन से टेंस का यूज करते हैं, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का, ठीक है। क्या क्या रहा है तो इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल से, ठीक है। कि जैसा कि ये सेंटेंस है कि I shall wait for you till you will finish your work, ठीक है, मैं तुम्हारा वेट करूंगा जब तक तुम अपना काम ना कर लो, ठीक है। फ्यूचर की बात है कि आप जब तक आपका काम फिनिश ना हो जाए तब तक मैं आपका वेट करूंगा। तो क्या है यहाँ पे क्लॉजेज ऑफ टाइम है, ठीक है, एक टाइम पीरियड दिया है कि इस समय तक, ठीक है, अगर आपका एक टाइम है, क्लॉजेज ऑफ टाइम है, तो जहाँ पे क्लॉजेज ऑफ टाइम या प्लेस या कंडीशन लगे तो वहां पे हम फ्यूचर का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। वहां पे हम किसका यूज करेंगे, अभी बताया प्रेजेंट इंडेफिनिट का। तो सही क्या हो जाएगा, I shall wait for you till you finish your work, ठीक है। तो जहां पे भी आपको क्लॉजेज ऑफ टाइम दिखे, क्लॉजेज ऑफ प्लेस दिखे या क्लॉजेज ऑफ कंडीशन दिखे इस सेंटेंस में, ठीक है, आपको यहाँ पे जैसे कि क्लॉजेज ऑफ यहाँ पे दे, दे रखा है टाइम का कि I shall wait for you till, मतलब उस समय तक, जहाँ पे समय का बोध हो रहा है ना, तो आगे वाला जो सेंटेंस होगा वो किसमें होगा, प्रेजेंट इंडिफिनिट में होगा, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो आप इस पे बेस्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि ये एरर detection में, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सेशन पे चलते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हम लोग का क्या होता है कि क्वेश्चन आंसर के सेशन होते हैं, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करेंगे ट्वेल्थ दिसंबर के शिफ्ट फर्स्ट की, ठीक है। बाकी हमने अभी तक एक बत्तीस, ठीक है, बत्तीस शिफ्ट कर रखी है डिस्कस। आज हम थर्टी थर्ड शिफ्ट को डिस्कस करेंगे cgl का, ठीक है। तो आपको मिलेंगे दस सेकेंड, आपको इस ईडियम का मतलब बताना होगा, ठीक है। ईडियम है he is sitting on the fence, इसका सही मतलब क्या है? चार ऑप्शन है, he can't hide himself, he can't stop trying, he can't take a decision, he can't do anything seriously, ठीक है। कमेंट में फटाफट आंसर करिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। ये ईडियम बहुत बार पूछा गया है, सिटिंग ऑन द फेंस, मतलब अगर फेंस पे बैठा है, ठीक है, तो वो किसी भी पक्ष का क्या कर रहा है, किसी भी पक्ष के हित में नहीं बोल रहा है, ठीक है, मतलब वो डिसीजन ही नहीं ले पा रहा है, ठीक है। आप जैसे कि फेंस हो गया, ठीक है, इधर किसी और का बात है, इधर किसी और का बात है, अगर आप फेंस पे बैठ गए मतलब क्या आप डिसीजन ही नहीं ले रहे कि आपको किधर जाना है, इस साइड जाना है, लेफ्ट जाना है या राइट जाना है, आप इस चीज को डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि राइट जाना है या लेफ्ट जाना है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, he can't take a decision, ठीक है, वो कोई डिसीजन ही नहीं ले पा रहा है, कोई निर्णय ही नहीं ले पा रहा है, इसलिए वो कहाँ बैठा है, तो फेंस पे बैठा है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताने इस वर्ड के लिए, कैकोफोनी, ठीक है, दस सेकेंड मिलेंगे। चार ऑप्शन है, कोलोफोनी, सिम्फनी, पॉलीफोनी, एंटीफोनी, ठीक है, सारे फोनी फोनी वाले वर्ड हैं, फोनी साउंड से रिलेटेड होता है, ठीक है। आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर दिया होगा सही सही आंसर, और टाइम भी अप हो गया है। तो कैकोफोनी का जो सही एंटोनिम्स है वो है सिम्फोनी, ठीक है। कैकोफोनी मतलब क्या होता है, कोलाहल, ठीक है, शोरगुल, कोलाहल, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो अपरोर, ठीक है, अपरोर बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, नॉइज, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है, ठीक है, नॉइज, स्क्रीम। अब बात कर ले कोलोफोनी। कोलोफोनी क्या होता है, कोलोफोनी होता है तारपीन, ठीक है, डामर जानते होगे ना आप लोगों ने, डामर पड़ा होगा जिससे रोड बनता है, ठीक है, वही होता है। इसको आप बोल सकते हो क्या, कोल तार बोल सकते हो, कोल का जो तार होता है, ठीक है। और इसको बिटुमिन भी बोलते हैं, बिटुमिन, ठीक है, बिटुमिन, ठीक है। सिम्फनी मतलब क्या होता है? स्वर का मिलान, ठीक है। अप्रोर नॉइज हो गया, मतलब हर तरह लोग जितने भी वहां पे व्यक्ति होंगे अलग अलग बात कर रहे हैं तो नॉइज हो जाता है, ठीक है। सिम्फनी होता है सारे चीज को एक स्वर में लाना है, ठीक है। अगर आप गाना वाना सुनते होगे तो सिम्फनी होता है, वो आपको क्या लगेगा, अच्छा लगेगा, सारे स्वर का मिलान कहलाता है सिम्फनी, ठीक है। और स्वर जब तितर बितर हो जाए तो वो नॉइज हो जाता है, कोलाहल मच जाती है, ठीक है। पॉलीफोनी क्या होता है, ठीक है। पॉलीफोनी होता है कि दो या दो से अधिक, ठीक है, पॉली है मतलब दो या दो से अधिक जो स्वर होते हैं उसको एक साथ जब मिलाते हैं, ठीक है, उसका संयोजन करते हैं, उसी को बोलते हैं पॉलीफोनी। एंटीफोनी मतलब होता है प्रतिध्वनि, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो इको भी बोल सकते हो, प्रतिध्वनि को क्या बोल सकते हो, इको। इको क्या होता है हमारा, प्रतिध्वनि होता है, ठीक है। तो एंटीफोनी ये हो गया। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सिनोनिम्स बताना है परमिएट का, ठीक है। दस सेकेंड मिलेंगे, चार ऑप्शन है, रिमेन, डिफ्यूज, एक्सक्यूड, कंटिन्यू। फटाफट कमेंट में आंसर करेंगे आप लोग। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। परमिएट का जो सही सिनोनिम्स है वो होगा डिफ्यूज, ठीक है। डिफ्यूज मतलब क्या होता है, फैलना, ठीक है। इसको आप बोल सकते हो एक्सपेंड, ठीक है, और एक्सपेंड बोल सकते हो, अनफुल बोल सकते हो, ठीक है। एक्सपेंड मतलब ठीक फैलना, या फिर अनफोल्ड बोल सकते हो, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। रिमेन आपको पता है, रिमेन मतलब रहना, ठीक है, रिमेन, ठीक है, कंटिन्यू, रिमेन, ये सब क्या है, सिनोनिम्स है, ठीक है। रिमेन का ही सिनोनिम्स है कंटिन्यू, ठीक है। रिमेन करना मतलब रहना, कंटिन्यू मतलब जारी रखना, ठीक है। एक्सूड मतलब क्या होता है, एक्सूड मतलब होता है पसीजना, ड्रिपल। कंटिन्यू मतलब जारी रखना, ठीक है। रिमेन मतलब रहना, ठीक है, स्टे, ठीक है, लीव, ये सब आप कह सकते हो इसके रिमेन के क्या है, सिनोनिम्स है। कंटिन्यू मतलब जारी रखना, ठीक है। तो जारी कब रखोगे, जब आप कोई भी चीज को रखोगे तो क्या होगा, कीप होगा, सस्टेन होगा, ठीक है, ये सब होगा इसका सिनोनिम्स कंटिन्यू का, ठीक है। कीप, सस्टेन, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इसका ओ डब्ल्यू एस बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है। Who loves good food and knows a lot about it, चार ऑप्शन है, कलिनरी, कॉनेसर, चॉफर, गवर्नमेंट, ठीक है। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, क्योंकि ये मैंने प्रीवियस क्वेश्चंस में डिस्कस किया था, उसमें आपको बता रखा है। प्रीवियस क्लास में जब मैंने क्वेश्चन डिस्कस किए तो आपको बता रखा है कि ऐसा व्यक्ति जिसको भोजन से प्यार हो, ठीक है, उसके बारे में बहुत ज्यादा जानता हो, तो उसको बोलते हैं गवर्नमेंट, ठीक है। बाद बाकी जितने भी वर्ड है मैं आगे डिस्कस करूंगा, ठीक है, तो आप हतोत्साहित मत होइएगा, ठीक है। मैं आगे के क्लास में इन सबको डिस्कस करूंगा। चौफर क्या होता है? मोटर ड्राइवर होता है, ठीक है। चलिए कॉनेशन मैंने कर रखा है डिस्कस, आप प्रीवियस क्लास देख लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको ओ डब्ल्यू एस ही बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है। टू गिव अप कंप्लीटली और agree to forgo specially in favour of another, ठीक है। चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, सरेंडर, वेव, फॉरफिट, कोसाइन, ठीक है। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर दिया है। गिव अप, गिव अप देख के ही आपने आंसर कर दिया होगा। गिव अप मतलब क्या होता है? सरेंडर, ठीक है। हार मान लेना मतलब क्या कर देना? सरेंडर कर देना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, बाद में मैं आगे डिस्कस करूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है जियोपार्डी का, बहुत ईजी है, दस सेकंड काफी है आप लोगों के लिए। चार ऑप्शन है, प्रिकॉशन, रिस्क, डेंजर, सेफ्टी, ठीक है। आप एलिमिनेशन से भी इसे कर पाओगे आसानी से, ठीक है। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो जियोपार्डी मतलब क्या होता है? खतरा, खतरा, डेंजर। अब तो आपको पता ही चल गया होगा कि इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, ठीक है। डेंजर बोल सकते हो आप, खतरा, डेंजर, रिस्क, ठीक है, रिस्क क्या हो जाएंगे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो इसका जो सही एंटोनिम्स है वो क्या हो जाएगा? सेफ्टी, ठीक है। सेफ्टी मतलब क्या होता है? सुरक्षा, सिक्योरिटी, ठीक है, प्रोटेक्शन, ये सब आपको पता है। प्रिकॉशन क्या होता है? प्रिकॉशन मतलब होता है सावधानी, ठीक है। और जियोपार्डी का ही सिनोनिम्स है रिस्क और डेंजर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, one who can speak two language, ये मैंने कल ही बताया था शायद, ठीक है। ट्राइलिंगुअल, मल्टीलिंगुअल, मोनोलिंगुअल, बाइलिंगुअल, कल के या परसों के क्लास में मैंने इसको डिस्कस कर रखा, तो आपके लिए दस सेकेंड बहुत ज़्यादा था, ठीक है। दो से तीन सेकेंड में आप लोगों ने सही से आंसर किया होगा। आई होप सभी के आंसर सही होंगे, ठीक है। और मैंने बता भी रखा टू के लिए क्या बता रखा है, रूट वर्ड बाय, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका? बाइलिंगुअल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है आंसर का, ठीक है। बहुत ईजी है, रिकॉल, रिमेंबर, रिप्लाई, क्वेरी, ठीक है। चार ऑप्शन मिले आपको, फटाफट आंसर कीजिएगा। दस सेकेंड तो काफी था आपके लिए, बहुत ही ईजी है सिनोनिम्स इसका। आंसर मतलब क्या होगा? जवाब देना, ठीक है। तो क्या करोगे आप? रिप्लाई करोगे, ठीक है। तो यही हो जाएगा इसका सिनोनिम। रिकॉल मतलब क्या होता है? याद करना कोई भी चीज, ठीक है। रिकॉल, रिमेंबर क्या है? याद करना, मतलब ये दोनों क्या है? सिनोनिम्स है। क्वेरी मतलब होता है क्वेश्चन, पूछताछ करना जो कहते हैं, क्वेरी, प्रॉब्लम, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। आप लिख लो प्रॉब्लम, ठीक है, और क्या बोल सकते हो, क्वेश्चन। जब प्रॉब्लम में होगा आपसे क्वेश्चन किया जाएगा, सवाल किया जाएगा, क्वेरी पूछते हैं ना तो क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। रिकॉल, रिमेम्बर, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो रिमाइस, ठीक है, रिट्रेस भी बोल सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको इसके लिए ओ डब्ल्यू एस बताना है, a broad road bordered with trees, ठीक है। और मैंने इमेज भी देखा दे दिया आपको रेफरेंस के लिए, तो बड़ी आसानी से आप कर पाओगे, ठीक है। और आपको कब से कब तक करना है, तो 5:30 पी एम सेम डे से लेके 10 पी एम तक, ठीक है। सेम डे करोगे तो मैं आपके कमेंट इंक्लूड कर पाऊंगा, अ, इसके बाद करते हो तो सॉरी मैं आपके कमेंट इंक्लूड नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैं आपके कमेंट देखता हूं तो आप कमेंट करना न भूलें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि 8 सवालों में से आपने कितने सवाल सही किए, ठीक है। और जो होमवर्क दे रहा हूं उसके भी आंसर लगे हाथ आप कर ही देना। वीडियो एंड होते ही आप अपने स्कोर भी शेयर कर दो और होमवर्क के आंसर भी कर दो, ठीक है। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे, ठीक है। जैसा कि मैं वादा करता हूं कि हमारी क्लास 25 से 30 मिनट के अंदर ही समाप्त हो जाती है, तो हार्डली आपके फोन में अभी 27 मिनट हुए होंगे और हमारी क्लास एंड हो गई है, ठीक है। तो आप ऐसे लोगों को जरूर से जरूर शेयर करें जिन्हें vocab की जरूरत है, ठीक है। vocab पढ़ना चाहते हैं कम से कम समय में, ठीक है, और उसका प्रैक्टिस भी करना चाहते हैं और english grammar के इंपॉर्टेंट रूल्स भी पढ़ना चाहते हैं, तो आप उन्हें जरूर शेयर करें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।